नमस्कार दोस्तों, मैं KUTHAREEICHER से विनोद और आप video देख रहे हो Massey Ferguson 9000, जिसका आज हम इस video में आपको दिखाएंगे hydraulic। तो इसका hydraulic डाउन हो जाता है, तो इसमें आखिर ऐसी क्या वजह है, क्या प्रॉब्लम है कि इसका hydraulic है जो ऊपर करने के बाद जो, जो पट्टी है इसकी जो नीचे ऑटोमेटिक गिर जाता है hydraulic। तो इसमें क्या वजह है, तो इसके लिए हम खोलेंगे hydraulic। तो सबसे पहले ये सीट वगैरह हम खोलेंगे और इसके बाद ये टांग यहाँ से खोलेंगे हम दोनों साइड से। और hydraulic हम खोल लेते पहले फटाफट सीट, सीट खोलेंगे और उसके बाद हम ये टांग वगैरह खोलेंगे कनेक्शन इसके। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट सब्सक्राइब कर ले। तो यहाँ से ये हम हटा देते हैं, पन्नी वगैरह इसमें रखी हुई है। तो यहाँ से दो नट खोलेंगे सीट के और सीट हटा, हटाने के बाद हम टापे के सारे नट खोलने के बाद फिर हम आपको टापा उतार के दिखाएंगे कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए, ये हमने Tractor स्टार्ट किया है और स्टार्ट करने के बाद हम आपको दिखा दें कि ये, ये Tractor हमने बंद किया और इसके बाद हम इसमें हम आपको दिखाएंगे कि कितनी तेज़ी से इसका जो hydraulic है डाउन हो रहा है। तो आप भी video में देख सकते हो फ्रेंड्स, ये नीचे जा रहा है धीरे धीरे hydraulic। ये, ये आप देख सकते हो। पहले ये टांग अपने इस डिग्गी से टिकी हुई थी ऊपर और अब कितना गया ये, ये आप देख सकते हो आसानी से कि धीरे धीरे अपना जो hydraulic है नीचे जा रहा है और लीवर अपना फुल ऊपर है अभी, ये देख सकते हो लीवर यहाँ पे ऊपर है और hydraulic है जो अपना धीरे धीरे डाउन हो रहा है। तो आखिर इसमें क्या वजह है, क्या ख़राबी है फ्रेंड्स, तो ये देखने के लिए बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट सब्सक्राइब कर ले। तो आप देख सकते हो video में काफ़ी hydraulic है जो गिर चुका है। तो हम इसके बाद हमने खोल लिया फटाफट hydraulic और यह है इसका रैम सिलेंडर। और तो इसको हम खोलेंगे पहले। सिर्फ इसमें जो समस्या है सिर्फ hydraulic गिरने की है, जो आपने देख लिया इसी video में कि इसका hydraulic है ऊपर करने के बाद जो ऑटोमेटिक धीरे धीरे Tractor बंद करने के बाद गिर जाता है। तो चलिए फ्रेंड, हमने रैम सिलेंडर खोला है और ये इसकी कनेक्टिंग राड और ये झूले वगैरह हैं अंदर के।
तो चलिए अब हम, ये है इसका रेम सिलेंडर। तो रेम सिलेंडर का हमने जो पिस्टन निकाला है बाहर, तो ये फ्री निकल चुका था, निकला था ये फ्री। और ये है इसका पिस्टन। और इसके बाद हम ओरिंग की जो कंडीशन वो दिखाएंगे हम आपको। तो इसकी ओरिंग चलो अभी दिखाते हैं, पहले इधर का ये है इसका हाइड्रोलिक पंप लगा हुआ है यहाँ पे। तो इसका पंप है जो रिपेयर हो जाता है मैसी का। और उसके बाद हम आपको इसकी जो हाइड्रोलिक की बांसुरी लगती है वो दिखाएंगे। आगे आप देख सकते हो गड्ढा है ये, यहाँ पे बांसुरी लगती है। और ये इसका हाइड्रोलिक पंप और डिस्ट्रीब्यूटर इसी के अंदर है। और ये है इसका पिस्टन। तो पिस्टन ये फ्री, ऐसे फ्री नहीं जाना चाहिए इसके अंदर। और इसके बाद हम आपको इसकी जो ओरिंग है वो दिखाएंगे। तो यह है इसकी जो पुरानी ओरिंग जो ख़राब हो चुकी थी, और हमने इसको साफ़ सुफ करके बढ़िया रखा है। और इसके बाद हम इसमें नई ओरिंग डालने के बाद इसको हम वापस।